साथियों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सीटेट के ऑनलाइन एग्जाम में आप हिंदी के Passage को किस प्रकार सॉल्व करेंगे, वह भी चुटकियों में। तो वीडियो पे बने रहिए। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको जब आप, आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा तो सबसे पहले आपको यह शो करेगा। तो आप क्या करेंगे, देख सकते हैं। तो आप वहाँ जो आप लॉगिन के ऊपर है, इसके साथ साथ आपको पासवर्ड होगा, ये आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। तो जैसे ही आप साइन इन कीजिएगा तो आपको एक पेज ओपन होके आएगा और इसी प्रकार ये जो शो करता रहेगा। तो देख सकते हैं आप, तो देख ये आपको स्क्रीन आएगा। तो इसको क्या करना है आपको पता भी होगा, एक वीडियो भी बनाओ। इसमें क्या करना है आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा उसमें आपको सेलेक्ट लैंग्वेज को शो कर रहा है कि लैंग्वेज, तो उसमें क्या करना है आपको हिंदी को चूज कीजिएगा, मतलब आप हिंदी में पढ़ना चाहते हैं। फिर उसको टिक मारिएगा। टिक लगाने के बाद I am ready to begin, मैं आपको ये बता रहा हूँ और आगे इस मतलब गद्यांश को लेकर मुख्य रूप से बात करूँगा। तो देख सकते हैं यह प्रोसेसिंग है, तो ये प्रोसेसिंग खुल के आपको आ रहा है। तो आपका फाइनली यह प्रोसेसिंग खुल के आ गया। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आप कुछ दिख रहा होगा। तो क्या करना है, देखिए ऑनलाइन आप उसमें हिंदी चूज करें या आपका संस्कृत हो या आपका कोई अदर्स लैंग्वेज हो, तो बहुत बारीकी से चूज कीजिएगा। बारीकी से इस प्रकार चूज कीजिएगा क्योंकि अगर थोड़ा भी गलती हो गया तो समझ लीजिएगा आपका नंबर काउंट नहीं होगा। क्योंकि आप देख सकते हैं, आपको हम बताऊंगा कि आपका लैंग्वेज वन है तो आप ये भी बारीकी थोड़ा जान लीजिए कि लैंग्वेज वन है तो लैंग्वेज वन कैसे आपको मतलब चूज करना है। तो देख लीजिए आप यहाँ आपको स्टार ये जो देख रहे हैं उसको ध्यान दीजिएगा। यहाँ लिखा हुआ है लैंग्वेज, यहाँ जो है तो सबसे ऊपर पे जाना है। ऊपर पे देखिए, जाने का मतलब ये हुआ, ऊपर जो देख रहे हैं ए टू जो देख रहे हैं आप, यहाँ जो आपको कुछ दिख रहा होगा यहाँ, तो क्या करना है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ एक उस पर जो आप जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपको यह हमारा बाल विकास का खुल के आएगा, यानी और प्रोसेसिंग में। और उसके बाद आपको ए इस पर क्लिक करना है। आपको ये जो आप देख रहे हैं लैंग्वेज जो लिखा हुआ है, लैंग्वेज ऐसे ही आपको लिखा रहेगा। तो लैंग्वेज पे क्लिक कीजिएगा तो लैंग्वेज में आपका एक आ गया लैंग्वेज इंग्लिश और दूसरा है लैंग्वेज हिंदी। तो सबसे पहले क्या करना है, अगर आपका लैंग्वेज वन हिंदी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, लैंग्वेज वन पे हिंदी पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप लैंग्वेज वन पे क्लिक करते हैं तो आप ओएमआर शीट को ये देख सकते हैं, ये आपका ओएमआर शीट है जिसमें आप मतलब टिक लगाएंगे, आप बनाएंगे तो वही ओएमआर शीट इस पर आ जाएगा। और ये आप देख सकते हैं ये ये आपको रहेगा आपको इसी प्रकार। अगर आपका लैंग्वेज टू होगा तो उस पर क्लिक करना है। देखिए लैंग्वेज पे टू पे उस पर जैसे ही आप लीजिएगा उसमें आपका हिंदी संस्कृत जो भी होगा वो खुल के ओपन आ जाएगा। तो आप ये सीख गए होंगे। तो अब चलते हैं गद्यांश पे। देखिए, जब आप ऑनलाइन एग्जाम होता है तो गद्यांश जो रहता है पहले आपका क्या हो सकता है, पैडागोजी भी आ सकता है। तो जैसे लग रहा है क्वेश्चन को पढ़ने से पता चल रहा है कि आपका ये पैडागोजी है, तो पैडागोजी है तो देख सकते हैं कि पैडागोजी कितने तक है। तो ये पैडागोजी जो होते हैं ये हमारा पंद्रह तक होते हैं। तो देख सकते हैं कि दस, फिर नौ से, फिर कहे तो आठ से देख सकते हैं कि हमारा पैडागोजी है। तो आ रहा है ऐसा कि आपका नौ से यानी नौ नंबर क्वेश्चन से आपका यह गद्यांश है। तो मुख्य रूप से यही था कि गद्यांश को आखिर किस प्रकार सॉल्व करें, क्योंकि ऐसा देखा गया है कि ऑफलाइन एग्जाम में जब पेन पेपर होता था तो क्या होता था, पढ़ के पूरे और उस प्रकार या मतलब सॉल्व करते थे। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का डाउट रहता है कि क्या स्क्रीन पे हमारा ये जो आप गद्यांश जो देख रहे हैं गद्यांश हट जाएगा क्या? नहीं, देखिए ये आपका पैसेज रहेगा, इसके साथ साथ आपका क्वेश्चन रहेगा, क्वेश्चन चेंज रहेगा, गद्यांश वही रहेगा। ऑनलाइन एग्जाम में आप गद्यांश देख सकते हैं, नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के, के सबसे उपयुक्त उत्तर वाले विकल्प को चुनिए। तो इस प्रकार देख सकते हैं। तो देखिए जब भी आप पैसेज को सॉल्व करेंगे, हिंदी पैसेज हो या इंग्लिश कोई भी पैसेज हो, तो हिंदी की अभी बात कर रहा हूँ, पैसेज को सॉल्व में क्या करना है आपको, ये आप पूरे पैसेज को नहीं पढ़ना है, क्योंकि एक पैसेज को पढ़ने में दस से दस मिनट लग जाते हैं और आपको दस मिनट में तो बनाना है पूरे। तो क्या करना है, सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ना है। एक नज़र आप क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, इनमें से किसे गांधी जी ने अपना लक्ष्य नहीं बनाया, नौ है। फिर आपको दस को पढ़ लीजिए, अनुच्छेद के अनुसार किसे अपने व्यवहार का हिस्सा बनाना चाहिए। इसके साथ साथ आप ग्यारह नंबर, आप याद रखिए कि नौ से हम मुझे गद्यांश है। इस प्रकार जैसे ही जैसे आप पढ़ते हैं गांधी जी विश्व नेता बने क्योंकि, तो आप ये देख सकते हैं। देखिए सॉल्व करने का एक आसान तरीका बताऊं, आसान तरीका ये है, देखिए जैसे आप नौ सवाल पर जाते हैं तो इनमें से किसे गांधी जी ने अपना लक्ष्य नहीं बनाया, ठीक। तो क्या करना है, आप बोलिएगा कि गद्यांश पढ़ेंगे ही नहीं तो कैसे बनेगा। सबसे पहले आप क्वेश्चन एक नज़र सभी को क्वेश्चन को देख लीजिए, यानी गद्यांश की बात करता हूँ, पढ़ लीजिए पूरे क्वेश्चन को, गद्यांश को नहीं पढ़ना है। देखिए आपका ये जो माउस होगा, माउस से आगे जैसे ही आप करेंगे तो आपका यह पूरा शो करेगा। जैसे ही आप जैसे तो गद्यांश बड़ा रहता है तो आपको ऊपर होगा। ये सब ये माउस का है। अगर आप चाहते हैं कि एक को एक स्पेशल वीडियो बना दूँ, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको किस प्रकार माउस के सहारे आप नीचे ऊपर करेंगे, लेकिन आपको पता होगा। तो देख सकते हैं किसे गांधी जी ने अपना लक्ष्य नहीं बनाया। तो आपको क्या करना है, अब एक नज़र ऊपर से पढ़ना है।
देखिए पहला सवाल, पहला क्वेश्चन, गद्यांश का पहला क्वेश्चन और लास्ट का क्वेश्चन। लास्ट का जो क्वेश्चन होता है ये आपको पहले भी मिल सकता है और लास्ट में भी मिल सकता है। और पहला जो सवाल आप बनाइएगा, पहले जो स्क्रीन पे आएगा तो वो आपको लास्ट में देखिएगा और फर्स्ट में देखिएगा। ऐसा नहीं है कि अगर फर्स्ट में मिलता नहीं है तो आप पूरे गद्यांश को देखते रहिएगा, या आपको लास्ट में मिलेगा। अगर फर्स्ट नहीं है तो लास्ट देखिएगा। ठीक, अब चलते हैं गद्यांश पे। जैसे ही आप गद्यांश पढ़ेंगे, यह नहीं भूलना चाहिए कि हमारा जो व्यवहार होता है उसी के अनुसार फल भी मिलता है। जो समाज और संवेदना की नीतिमूलक जो स्थापनाओं को अपने व्यवहार का हिस्सा बनाता है। देखिए ऐस, इस पैसेज को जब आप पढ़ेंगे तो ऐसा लग रहा है कि व्यवहार की बात हो रही है। वहीं शांति पाने का हकदार होता है महावीर, बुद्ध, क्राइस्ट, नानक, गांधी नगर। आपको कुछ इस प्रकार पढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं। इस प्रकार आप क्या करेंगे, दस क्वेश्चन को भी अगर आप कुछ पढ़े होंगे तो इसमें बताया किसे अपने व्यवहार का हिस्सा बनाना चाहिए। तो देख सकते हैं जब आप एक झलक देखेंगे तो आपको पता चल रहा होगा। फिर अगले ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, गांधी जी विश्व नेता बने क्योंकि। फिर बारह नंबर क्वेश्चन, तो ऐसे जैसे है महात्मा बुद्ध, क्राइस्ट, नानक और गांधी जी। जहाँ भी अगर महात्मा बुद्ध, क्राइस्ट और नानक की जब बात आए तो आपको उस जगह पे रुक जाना है और उस जगह पे क्या कर रहा है वह ध्यान देना है। जैसे, जैसे कहता है सबके प्रति समान दृष्टि का ही भाव और व्यवहार था, तो आप तो पढ़े थे समान दृष्टि का भाव कहाँ, देखिए सबके प्रति डैश दृष्टि का भाव और व्यवहार होना चाहिए। यानी देखिए आपका यहाँ मिल रहा है, आप देख सकते हैं सबके प्रति समान। देखिए जब भी आप प्रश्न को सॉल्व करेंगे तो देखिए समान और सामान्य दोनों ऑप्शन में है, तो जब भी ऑप्शन को आप सॉल्व करेंगे तो बारीकी को ध्यान दीजिएगा कि ये समान है कि सामान्य है। देखिए गद्यांश रहता है तो परीक्षा के टाइम में एक दबाव बन जाता है कि क्या करे कैसे, तो सामान्य को सामान्य पढ़ लेते हैं। तो ऐसी स्थिति में आप बड़ी, बच के रहिएगा और ऐसे सवालों को आप आसानी से सहज रूप से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा, ये आपका ये सामान्य नहीं दीजिएगा, ये समान दीजिएगा, क्योंकि यहाँ देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है समान, तो उस पर आप क्लिक कीजिएगा। ठीक, और उसके बाद आपको हम बताए भी थे कि सेव एंड नेक्स्ट करना है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं तब आपका जब हरा लग जाता है तब आप इस क्वेश्चन के दावेदार हैं, यानी आपने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है। देखिए अपना प्रायः है, यह आपका क्या हो जाएगा, यह द्वंद्व समास है, तो द्वंद्व समास, समास को भी थोड़ा पढ़ के जाना है, सेव एंड नेक्स्ट करना है। हमें किसके अनुसार फल मिलता है, तो आपके गद्यांश ने, गद्यांश में पूरे पढ़े तो उसे लगा कि व्यवहार की बात हो रही है, तो आपको क्या होगा, किसके अनुसार। देखिए किसी भी इंसान को क्या होता है, ये थोड़ा लॉजिक भी है कि आपको व्यवहार की बात हो रहा है इसमें, तो व्यवहार हो जाएगा।
फिर आपको शांति को कहाँ पाया जा सकता है, तो आप यहाँ देखे भी होंगे जिसमें आपको पता चल रहा होगा, तो ये क्या हो जाएगा, स्वयं में। फिर आपको क्या करना है, उसको सेवन नेक्स्ट, देखिए सेवन नेक्स्ट कीजिएगा, तब आप फिर जो आ गया ये हमारा अठारह नंबर से, यानी नौ से क्या हुआ हमारा अठारह, ये हमारा गद्यांश है। तो किसे गांधी जी अपना लक्ष्य नहीं बनाया, तो देखिए यहाँ जो क्वेश्चन है ये हम क्या बताए थे, जब भी गांधी जी की बात है तो आपको क्या करना है, उस पर रखना है। गांधी जी ने गुलामी से आज़ादी, मनुष्यता की सेवा और विवेक से मित्रता को अपना लक्ष्य बनाया। तो कह रहा है किसे लक्ष्य नहीं बनाया, तो गुलामी। देखिए यहाँ भी एक सवाल को याद रखना है, मतलब बारीकी को ध्यान रखना है। दो चीज़ है, मनुष्यता और विवेक तो मिल गया आपको, गुलामी और गुलामों। देखिए बहुत माइनर में आपकी गलती एक, देखिए कहने लगता है गुलामी, जब स्पीड में बनाएंगे आप तो दोनों एक ही लगेगा कि गुलामी है और गुलामों है। तो इस प्रकार देखिए यहाँ लिखा हुआ है इनमें से कौन सा नहीं है, तो आपको क्या हो जाएगा, तो गुलामी से तो है बट गुलामों से नहीं है, तो इस बात को टिक कीजिए, ऐसे ही टिक कीजिएगा, माउस से सेवन नेक्स्ट कीजिएगा। अनुच्छेद के अनुसार किसे अपने व्यवहार का हिस्सा बनाना चाहिए, तो आपको गद्यांश में पढ़े ही होंगे। तो यह हमारा समाज और संवेदनाओं के क्या होगा, नैतिक मूल, आपको हम दिखा भी सकते हैं, देख सकते हैं आप। तो आपको देखिए गद्यांश को सॉल्व करने का एक ही जो तरीका जो बताए आपको, फिर सेवन नेक्स्ट करना है। गांधी जी विश्व नेता क्यों बने, क्योंकि देखिए क्या लिखा हुआ, नीचे लिखा हुआ था ना कि सभी के मतलब उसको जो है ये सभी के, वो हर किसी का मित्र होगा, यानी वो आप मतलब किसी के साथ अच्छे व्यवहार रखते थे, यानी सब सभी के प्रति उनकी समान दृष्टि का भाव था, सामान्य नहीं समान दृष्टि का। सेवन नेक्स्ट करना है। फिर आपको गांधी जी में क्या समानता थी, तो ये सभी ने क्या किया, मानव कल्याण किया। सेवन नेक्स्ट करना है। तो जैसे यहाँ ये क्वेश्चन देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, वो प्रत्येक साल पूछा जाता है, कौन सा शब्द भिन्न है, मित्रता, वीरता, मित्र, मनुष्यता। तो क्या होगा, इसमें सभी ताप लगा हुआ है प्रत्यय, ये मित्र। तो इस प्रकार क्या करना है आपको, जैसे ही आप सॉल्व करेंगे तो आपको पैसेज को पढ़ने से पहले क्वेश्चन को पढ़ना है। तो आशा करता हूं कि यह वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा होगा तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। आशा करता हूं कि दोस्तों यह वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। धन्यवाद।